और hindi aalochna में जो आजकल जो कुछ लोग किंवदंती के रूप में थे, खास करके नामवर जी के जाने के बाद, तो उसमें मैनेजर जी का नाम बहुत शिद्दत से याद किया जाता है।
आलोचना के साथ साथ साहित्य के साथ साथ एक प्रतिबद्धता और सामाजिक सरोकार के आलोचक के रूप में हमारे सामने manager pandey आते हैं।
एकेडमिक जो उनका व्यक्तित्व था, उसके अलावा बतौर इंसान बहुत कुछ ऐसा है जो मुझे लगता है कि हमें सीखने की ज़रूरत है, उसको अपनाने की ज़रूरत है।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष त्रिवेदी। स्वागत है आपका संकल्प के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले hindi sahitya के बहुत बड़े Aalochak manager pandey जी का देहावसान हो गया और पूरा हिंदी समाज, हिंदी जगत स्तब्ध है इस घटना को लेकर के। और जो अभी बहुत सारे लोगों की उम्मीद थी कि एक लंबी बीमारी से उठेंगे पांडे जी और इस साहित्य जगत को बहुत कुछ उनसे पाना था अभी, लेकिन जिस तरीके से अचानक से वो गए, एक बहुत बड़ा रिक्त स्थान हो गया और वो खाली जगह भर पाएगा कि नहीं भर पाएगा ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन उनके जाने से उनके जो चाहने वाले हैं, उनको जो पढ़ने वाले लोग हैं, वो बहुत ही मर्माहत हैं, दुखी हैं और उनको अलग-अलग तरीके से याद कर रहे हैं। बहुत सारे लोग हैं जिनकी स्मृतियों में manager pandey हैं, उनके, उनका रचना कर्म है, उनकी जो आलोचना की पुस्तकें हैं और जिस तरीके से वो बहुत सारे जगहों पर अपना वक्तव्य जो देते थे, वो उनके बहुत सारे लोगों के जहन में वो चीज़ें हैं कि किस तरीके से पूरी तैयारी के साथ manager pandey जी बोलते थे, तथ्यों के साथ, और एक अद्भुत क्षण होता था उनको सुनना पांडे जी को। तो बहुत सारी चीज़ें हैं और इस संदर्भ में हम बहुत सारे लोगों से बातचीत करना चाहते हैं कि उनकी स्मृतियों में जो लोग उनके संपर्क में रहे हैं पांडे जी के, उनकी स्मृतियों में पांडे जी कैसे हैं और आने वाले समय में कितनी बड़ी क्षति हुई है उनके जाने से, ये सब जानने की हम कोशिश करेंगे। और आज हमारे साथ हैं टाउन डिग्री कॉलेज के हिंदी विभाग में प्रोफेसर जैनेन्द्र पाण्डेय जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है हमारे इस चैनल पे।
धन्यवाद धन्यवाद।
सर, ये एक तो मैं जानना चाहूँगा कि आप JNU में रहे हैं, आपने पढ़ाई किया है वहाँ से, तो बहुत समय बीता होगा उनके साथ, पांडे जी के साथ।
जी।
तो पहले तो ये कि मतलब किस रूप में आप उनको याद करेंगे पांडे जी को, श्रद्धांजलि आप कैसे देंगे उनको?
जी जी। बी एच यू में 95 में मैं था, तो एक इच्छा थी JNU जाने की। अधिकांश वहाँ के जो विद्यार्थी हिंदी के थे वो जाना चाहते थे और मुझे लगता है कि एक जो छवि थी वो पांडे जी की हम लोगों के दिमाग में थी। उस समय बहुत नाम हो चुका था इनका, और नामवर जी के रिटायर होने के बाद मुझे लगता है कि दो प्राध्यापक वहाँ आकर्षण के केंद्र हुआ करते थे, जिसमें एक manager pandey जी थे और दूसरे केदार जी थे।
जी।
और इन्हीं लोगों को ध्यान में रख के हम लोग चाहते थे कि काश हम लोगों को वहाँ पढ़ने का मौका मिलता, अवसर मिलता।
तो वहाँ जाने के बाद पांडे जी से जाहिर है कि संपर्क हुआ और मुझे याद है सूर को उन्होंने सबसे पहले पढ़ाया था। सूरदास और भक्ति काव्य पे उनका रिसर्च भी था, बहुत अच्छी किताब आज भी वो माइलस्टोन है।
जी। हम्म।
hindi aalochna में सूर को लेकर के जो उन्होंने लिखा है वो बहुत आज भी काम का है। तो बहुत तैयारी के साथ वो आते थे। मुझे लगता है कि जो उस दौर की आलोचना है, पूरी दुनिया की आलोचना, और हिंदी के कुछ गिने चुने प्राध्यापकों में से वो भी थे जो हिंदी के अलावा, जैसे उस दौर में ई पी डब्ल्यू ओ पढ़ा करते थे, चाहे अन्य पत्रिकाएं पढ़ते थे, सोशल साइंस, समाज विज्ञान की बहुत अच्छी जानकारी उनको थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बहुत तैयारी के साथ, और मुझे लगता है कि साहित्य की दुनिया में अन्य जो टूल्स हो सकते हैं उनका उपयोग करते हुए समाजशास्त्र की बहुत सारी किताबें जो आज पढ़ने के बाद लगता है उस दौर में ही वो बताते थे।
हम्म। उपयोग।
तो उन इतनी तैयारी के साथ वो कक्षा में आते थे, पढ़ाते थे। डिसिप्लिन के मामले में उनका कुछ कोई सानी नहीं था उस दौर में ही। और बतौर शिक्षक मुझे लगता है कि आलोचना के क्षेत्र में या सूर पे या जो भी एक पेपर वो साहित्य सिद्धांत पढ़ाते थे, तो इन प्रश्न पत्रों में जितनी गहरी उनकी और मुझे लगता है कि समझ और पढ़ाई लिखाई थी वह विरल है।
हम्म। हम्म।
मुझे नहीं लगता कि कोई भी इस विषय पे आज हिंदी में वैसा शिक्षक है जो जो जिन विषयों की मैंने चर्चा की उन विषयों पे उतना अधिकार रखने वाला मुझे फ़िलहाल कोई दिखाई नहीं दे रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
तो एक शिक्षक के रूप में जो प्रेम आ, मिलता था उनका, मैंने कहा कि डिसिप्लिन को लेके वो आ, बहुत, आज भी यदि उनके शिष्यों से पूछेंगे तो कहीं ना कहीं डिसिप्लिन को लेकर उनके मन में आज भी डर, एक इमेज बनी हुई है।
जी। हम्म। हम्म। रहता है बढ़िया।
लेकिन कई बार हम सब ने देखा और महसूस करते हैं, शिद्दत से महसूस करते हैं कि जो आवरण उनका होता था वो बड़ा कठोर होता था।
हम्म। हम्म।
नारियल का शेप आप दिमाग में रखिए, लेकिन जब अब अंदर जाएंगे तो उनके भीतर एक तरह से कह लीजिए कि एक गार्जियन और पिता का भाव हमेशा रहता था।
हम्म। रहता है। हम्म। हम्म। इस रूप में। हम्म।
बहुत ज़मीनी धरातल पर जा कर के वो विद्यार्थियों की सहायता करते थे। सामान्यतया समय का अभाव होता था इसलिए बहुत नहीं मिलते थे, लेकिन जब समझते थे तो वो बिठाते थे, मिलते थे और जितना संभव है जिस भी स्तर पे आप कह सकते हैं जाके वो विद्यार्थियों की सहायता करते थे, उनके साथ आंदोलनों में खड़े रहते थे, वो शामिल होते थे सक्रिय रूप से।
हम्म। शामिल। ये बड़ी बात है कि विद्यार्थियों के साथ आंदोलन में खड़ा होना।
तो बिल्कुल, माने एक तो जो पठन पाठन से हम लोगों ने सीखा ही, आज भी मैं जाता हूँ तो कई ऐसे विषय हैं पढ़ाते हुए मुझे बिल्कुल गुरुदेव याद आते हैं।
हम्म हम्म। याद आ जाते हैं।
उनकी शैली, उनकी तैयारी जिस तरह से होती थी, हम लोगों के लिए आज भी एक मॉडल है। शायद हम लोग नहीं छू पाते हैं, मुझे स्वीकार करने में कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
तो एक वो तो था ही एकेडमिक जो उनका व्यक्तित्व था, उसके अलावा बतौर इंसान बहुत कुछ ऐसा है जो मुझे लगता है कि हमें सीखने की ज़रूरत है, उसको अपनाने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म हम्म
अभी जो कैमरा के पहले हम लोग चर्चा कर रहे थे उसमें मैं कह रहा था कि अद्भुत जीवन है, कुछ ही लोगों का है जिनके आप विचार में और व्यक्तित्व में बहुत साम्य देखते हैं।
हम्म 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 हम्म। सामने
मुझे लगता है कि manager pandey का उसमें कोई जवाब नहीं है। जो वैचारिकी दिखाई देती है उनके लेखन में, उनके वक्तव्यों में, जीवन बिल्कुल आपको वही मिलेगा।
जैसे समाजशास्त्रीय आलोचना की अगर हम बात करें या फिर एक मार्क्सवादी आलोचक के रूप में वो प्रतिष्ठित हुए और अंततः अंत तक उस चीज़ को वो बरकरार रखे।
जी
बहुत सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं कि वैचारिक स्तर पर ढुलमुल रवैया लोग अपना लेते हैं, सिद्धांत तो समझौता कर लेते हैं, लेकिन अंत तक वो जो है उस चीज़ को बरकरार रखे पांडे जी।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, सिद्धांत और व्यवहार का नहीं नहीं बिल्कुल।
तो एक आलोचक के रूप में अगर हम देखें उनको तो किस रूप में आप देखना चाहेंगे?
आ, मुझे लगता है कि हो सकता है कि आप ये कहें कि आप शिष्य हैं इसलिए थोड़ा सा फेवर कर रहे हैं, लेकिन मैं बहुत शिद्दत के साथ, जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि नामवर जी के बाद जो hindi aalochna है उसमें मैं श्रेष्ठ आलोचक, सर्वोत्कृष्ट आलोचक नामवर जी के बाद manager pandey को कह सकता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
कुछ ही लोग हैं हिंदी के जिनको गैर हिंदी वाले भी बहुत सम्मान के साथ देखते थे, सुनते थे और कोट भी करते थे।
याद करते
नामवर जी तो थे ही, manager pandey को भी। और उसका कारण यही था कि जैसे आपने साहित्य के समाजशास्त्र की चर्चा की, तो बहुत से आलोचक साहित्य की मत जो विधाएं हैं, तमाम विधाएं हैं, कहानी है, कविता है, उसकी व्याख्या करके संतुष्ट हो जाया करते थे।
हम्म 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 हम्म
लेकिन साहित्य की समाज में क्या उपादेयता है या समाज और साहित्य का अंतर्संबंध कैसा है, क्या होना चाहिए, इसकी भरपूर मीमांसा मुझे लगता है कि हिंदी में
शास्त्र हम्म हम्म क्या हम्म हम्म
पहली बार तो मैं नहीं कहूँगा क्योंकि आचार्य शुक्ल से ही वो सारी चीज़ें शुरू हो जाती हैं, लेकिन व्यवस्थित रूप में साहित्य के समाजशास्त्र को एक औजार के तौर पे आलोचना के अपनाने का श्रेय manager pandey को है।
हम्म।
व्यवस्थित रूप से एक साहित्य के समाजशास्त्र की भूमिका किताब ही उन्होंने लिखी।
हम्म।
चाहे यह जो विषय है इसका संबंध पश्चिमी जगत से ज़्यादातर है, तो हिंदी में सामग्री भी उनके पहले नहीं के बराबर थी।
हम्म।
आलोचना में इस विषय पे बहुत ही अच्छे, बहुत ही कह सकते हैं कि वैचारिक लेख उन्होंने लिखे थे, नामवर जी ने लिखवाए थे।
हम्म।
बहुत जो विदेशी थिंकर्स थे उनकी कृतियों और उनके लेखों का अनुवाद भी उन्होंने किया था। और यह सब करते हुए हिंदी में समाजशास्त्रीय आलोचना जो है उसको स्थापित करने का श्रेय पांडे जी को जाता है।
उसको स्थापित किया।
और यह आलोचना मुझे लगता है कि जब तक प्रासंगिक बनी रहेगी और बनी ही रहेगी, क्योंकि साहित्य जो है महज कलात्मक उत्पाद नहीं है, समाज से उसका बहुत गहरा संबंध है, अंतर्वस्तु के लेवल पे ही नहीं, भाषा और शिल्प संरचना सबके स्तर पे।
हम्म। हम्म। जी। नहीं है, समाज से उसका लगाव है। जी। हम्म हम्म। हम्म।
समाज से साहित्य को काट के नहीं देखा जा सकता, उसका अस्तित्व ही शायद न रहे।
नहीं देखा सकता। हम्म। जी।
तो जब तक इसकी उपादेयता बनी रहेगी, मुझे लगता है कि पांडे जी रेफरेंस के तौर पे, संदर्भ के तौर पे याद किए जाते रहेंगे। पढ़ाई लिखाई, व्यक्तित्व समग्रता में यदि देखें तो वैसे व्यक्तित्व का होना मुझे लगता है कि बहुत विरल है आज के समय में। और तैयारी भी उतनी ही, सादगी, हमेशा तैयार रहना, हर तरह से, तो उस वैक्यूम को शायद नहीं भरा जा सकता।
नहीं भरा जा सकता।
लोग आएंगे जाएंगे, लेकिन manager pandey की जो जगह है शायद मुझे लगता है कि कोई नहीं ले पाएगा उस जगह।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने समय दिया हमारे लिए। और manager pandey जी के बारे में बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने जाना और बहुत सारा समय आपके साथ बीता है, उन स्मृतियों को हमने जाना। और जाहिर सी बात है कि जो उनका व्यक्तित्व रहा, जो उनके रचना कर्म रहे हैं, तो एक बड़ा वैक्यूम हुआ है, निकट भविष्य में भर पाएगा कि नहीं भर पाएगा कहना मुश्किल है, आ, लेकिन हम manager pandey को याद कर रहे हैं। और जाहिर सी बात है कि जब तक समाजशास्त्रीय आलोचना की बात की जाएगी, मार्क्सवादी आलोचना की बात की जाएगी या फिर समग्र आलोचना की बात की जाएगी बात की जाएगी manager pandey हमारे बीच में रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सर। अभी मैं शुभनीत कौशिक जी के साथ हूँ। शुभनीत जी सतीश चंद महाविद्यालय में इतिहास विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। बहुत कम ऐसे हिंदी के लोग हैं जिनको अदर हिंदी वाले लोग पढ़ते हैं, जानते हैं या उनके जहन में उस तरीके से वो बसते हैं। manager pandey की हम बात कर रहे हैं तो मैं चूँकि शुभनीत जी इतिहास के साथ साथ साहित्य के भी अच्छे अध्येता हैं, लगातार लिख रहे हैं साहित्य पर, तो शुभनीत जी मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि manager pandey को आपने कितनी बार सुना है, बहुत सारे सेमिनारों में उनकी किताबें आपने पढ़ा है, तो आज उनके जाने के बाद जो क्षति हुई है, जो पूरा हिंदी जगत एक तरह से स्तब्ध है कि एक हिंदी आलोचना का जो एक बड़ा स्तंभ ढह गया, तो किस रूप में आप याद करेंगे manager pandey को?
ये हिंदी के जो सर्वमान्य आलोचकों में से एक manager pandey का निधन जो है वह हिंदी साहित्य जगत के लिए एक अपूरणीय क्षति है। और manager pandey भारतीय भाषा केंद्र में प्राध्यापक रहे जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में, और भारतीय भाषा केंद्र में जो तीन अध्यापक जो हिंदी साहित्य में एक तरीके से पर्याय रहे लंबे समय तक, कविता के क्षेत्र में केदारनाथ सिंह और आलोचना के क्षेत्र में डॉक्टर नामवर सिंह और उनके साथ जो है उनके सहयोगी के रूप में manager pandey. तो और इन तीनों ने हिंदी साहित्य तक इनको सीमित करना, वो उनके दायरे को कम करके आंकना होगा। नामवर जी चाहे केदारनाथ जी जो बलिया के ही थे और manager pandey जो गोपालगंज के मूल निवासी थे, इन तीनों ने हिंदी साहित्य ही नहीं बल्कि भारतीय साहित्य को समृद्ध किया अपनी आलोचना कर्म से, अपनी कविताओं से, अपनी लेखनी से। और manager pandey एक प्रतिबद्ध आलोचक के रूप में हमारे सामने आते हैं। आलोचना के साथ साथ साहित्य के साथ साथ एक प्रतिबद्धता और सामाजिक सरोकार के आलोचक के रूप में हमारे सामने manager pandey आते हैं, अपने रचना कर्म से भी और अपने व्यक्तिगत जीवन से भी। जो उनका व्यक्तिगत जीवन भी रहा, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में अध्यापक रहते हुए और सेवानिवृत्ति के बाद भी जैसा उनका जीवन रहा, छात्रों से जैसा संपर्क रहा, जो उनके सरोकार रहे, वह अपने आप में एक प्रेरणादायी पूरा उनका जीवन रहा है। और मैं दो तीन बार उनको प्रत्यक्ष उनको सुनने का अवसर मिला। उससे पहले ही वो सेवानिवृत्त हो चुके थे काफ़ी पहले, लेकिन वहाँ जो सेमिनार या गोष्ठियाँ होती थीं, खासकर भोजपुरी की जो गोष्ठियाँ हुई उनमें आ, मुझे याद है कि मैथिली भोजपुरी अकादमी का एक आयोजन था, उसमें उन्होंने भोजपुरी के बारे में, क्योंकि वह उनका अपना भी क्षेत्र था, उनका अपनी आत्मीयता थी भोजपुरी के इस क्षेत्र से, तो उसके बारे में बहुत ही विचारोत्तेजक व्याख्यान। और वो कहते थे कि जो कबीर हैं वो भोजपुरी के आदि कवि हैं। उन्होंने इस पर लेख भी लिखा था और उस पर काफ़ी चर्चा हुई थी कि उनकी जो यह स्थापना है कि, और वो कहा करते थे कि जिस भाषा का पहला कवि ही इतना विद्रोही रहा हो, उस भाषा के बोलने वालों के स्वभाव में विद्रोह जो है वो बसा हुआ है, उनके पैठा हुआ है उनके स्वभाव में ही। तो ये और उस जो उनका भोजपुरी को लेकर जो उनके पूरी प्रतिबद्धता रही है साहित्य, hindi sahitya के साथ साथ स्वयं वो अप, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से उन्होंने शोध अपना किया और परास्नातक किया, जिसमें वो सूर साहित्य के विशेषज्ञ माने जाते थे, भक्ति आंदोलन के विशेषज्ञ थे। और उसके साथ साथ एक मैं दिलचस्प बात आपको बताऊं कि उन्होंने सूर साहित्य में जो किसान दिखता है, किस तरीके से किसानों का जीवन सूरदास के साहित्य में दिखता है, इस पर भी उन्होंने बहुत अच्छा काम किया कि आ, कि कृषकों या कि जो भारत का समाज है, कृषक प्रधान समाज जो है, वह कैसे अभिव्यक्त होता है सूरदास के साहित्य में, इसको भी manager pandey ने दिखाया।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म।
तो भक्ति आंदोलन से लेकर और फिर उन्होंने आलोचना कर्म में मार्क्सवादी साहित्य आलोचक जो थे, और एक उनकी जो बहुत अच्छी प्रवृत्ति थी जो हम लोग भी देखते थे और जिससे प्रेरणा लेते थे, वह है कि लाइब्रेरी में लगातार जाना। वह अस्सी वर्ष की उम्र प्राय उनकी हो गई थी, सत्तर अस्सी की उम्र में भी लगातार वो मुनिरका में रहा करते थे, डीडीए फ्लैट्स में जो है, और वहाँ से वो आते थे, लाइब्रेरी विजिट करते थे, और जो भी नया इकोनॉमिक पॉलिटिकल वीकली या न्यू लेफ्ट रिव्यू, कोई भी ऐसी पत्रिका है वो छोड़ते नहीं थे, फ्रंट लाइन, और उसमें क्या नया आया उसको पढ़ना, उसका जिराक्स कराना और उस पर फिर आगे टिप्पणी लिखना ज़रूरी हुआ तो अनुवाद करना उसका, तो एक अनुवादक भी वो रहे और लगातार उन्होंने मार्क्सवादी ऐसे लेखकों और विचारकों का अनुवाद किया।
अच्छा। हम्म हम्म।
अपने जीवन के अंतिम दिनों में भी आप देखें उनकी प्रतिबद्धता कैसी रही कि शब्द कर्म जैसे जो उनकी पुस्तकें रहीं आलोचना को लेकर, और उसके अलावा और साहित्य के समाजशास्त्र पर जो उनका काम है कि साहित्य को हम लोग देखते हैं कि एक भाई साहित्य है और उसका मूल्यांकन हम उसके आधार पर करते हैं। manager pandey ने साहित्य के समाजशास्त्रीय पहलू पर कि क्योंकि साहित्य जो है वो समाज में रहकर ही रचा जाता है और वो समाज से अभिन्न रूप से जुड़ा हुआ है, तो manager pandey इस बात को बार-बार रेखांकित करते थे कि सूर का या तुलसी का या किसी भी ऐसे रचनाकार का साहित्य हमको समझना है तो उसके सामाजिक संदर्भों को भी समझना होगा।
हम्म। उसी रूप में सही।
और मैं बाद के दिनों की बात कर रहा था तो ये सेवानिवृत्त होने के बाद जो अक्सर अकादमिक दुनिया में मान लेते हैं लोग कि उनकी अब इति श्री हो गई उनके जो है सेवानिवृत्ति के साथ ही, वहाँ से हम देखते हैं कि वो अलग-अलग दायरों में जो है अपना काम का विस्तार कर रहे हैं, जिसमें मैं दो पुस्तकों का विशेष रूप से उल्लेख करना चाहूँगा।
हम्म। हम्म हम्म रिटायर। हम्म हम्म।
एक तो अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से जुड़े जो लोकगीत हैं, चाहे वो भोजपुरी में हो, बुंदेली में हो, बघेली में हो, इन लोकगीतों को उन्होंने संकलित किया और वो नेशनल बुक ट्रस्ट से पुस्तक रूप में उन्होंने, और उसकी एक बड़ी सुचिंतित भूमिका की लोकगीतों से राष्ट्रीय आंदोलन का क्या जुड़ाव रहा है, अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नायकों को चिरजीवी बनाने में और अमर बना देने में इन लोकगीतों की क्या भूमिका थी, चाहे वो कुंवर सिंह रहे हों या मंगल पांडे हों, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई हों, इन नायकों को अमर बना देने में और जनता के मन में, लोकमन में उसको सजोने में क्या भूमिका रही लोकगीतों की, इसको उन्होंने रेखांकित किया।
हम्म हम्म।
और दूसरी जो किताब मैं जिक्र करना चाहूँगा वो है मुग़ल बादशाहों की हिंदी कविता। उन्होंने जो उस पर काम किया, वो जो राजकमल से किताब छपी कि जो मुग़ल शासक हैं वो अभी किस तरीके से हिंदी में, ब्रज में अपनी जो रचनाएं कर रहे थे, उनका उन्होंने संकलन प्रकाशित किया। तो एक आजीवन जो जिसको कहा जाता है कि एक शोधार्थी और एक अकादमिक व्यक्तित्व जो अंत तक काम करता रहता है, तो अहर्निश manager pandey इस काम में लगे रहे, हिंदी के भंडार को वो समृद्ध करते रहे, भोजपुरी के प्रति उनकी प्रतिबद्धता रही और व्यापक जो सामाजिक सरोकार हैं उनको लेकर भी वो हमेशा सजग रहे और उनकी जो लेखनी है वो इसकी गवाही आगे आने वाले समय में देती रहेगी। तो वह एक प्रेरणा या एक अपूर्णीय क्षति तो ज़रूर है, लेकिन उनका जो लेखन कर्म है और उनका जो जीवन है, जिस तरीके से अपनी कक्षाओं में जिन्होंने उनसे क्लास में पढ़ा वही नहीं, बल्कि जिस तरीके से हम लोगों ने देखा कि व्यापक हिंदी समाज ने जो प्रतिक्रिया उनके निधन के बाद दी है, वह दिखाता है कि एक बहुत बड़े पाठक वर्ग को भी manager pandey ने अपनी लेखनी से प्रभावित किया। तो मैं इन्हीं शब्दों के साथ manager pandey को श्रद्धांजलि देना चाहता हूँ और वो लगा हमें लगातार प्रेरणा देता देते रहेंगे। उनकी लेखनी हमारे लिए एक प्रेरणादायी कार्य करती रहेगी। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद शुभनीत जी। आ, दोस्तों अभी मैं रामजी तिवारी जी के साथ हूँ। रामजी तिवारी हम सब जानते हैं कवि हैं, समीक्षक हैं और साहित्य के अच्छे अध्येता हैं। साहित्य के अलावा भी इतिहास और समाज पे बहुत सारी किताबों का एक गहरा अध्ययन है। जैसा कि अभी हम कई लोगों से बातचीत कर रहे हैं, हम लोग के बीच में manager pandey जी नहीं रहे। manager pandey जो कि एक आलोचना के शीर्ष पुरुष के रूप में स्थापित हुए, उन्होंने आलोचना को एक गंभीर जो विमर्श है उस पर उन्होंने खड़ा किया, जो उसका सामाजिक सरोकार है, मार्क्सवादी आलोचक के रूप में फेमस हुए और अंत तक एक बड़े कैनवास पर manager pandey आलोचना को लेकर के गए। तो आज हम लोग के बीच वो नहीं रहे। तो एक साहित्य का अध्येता किस रूप में manager pandey को हम याद कर रहे हैं और हमारी स्मृतियों में कैसे हैं manager pandey, आने वाले समय में उन्हें किस रूप में याद किया जाएगा, इन सारे विषयों पे हम अलग अलग लोगों से बात कर रहे हैं। तो उसी संदर्भ में आपका स्वागत है रामजी भाई, और मैं जानना चाहूँगा कि आपका परिचय रामजी उनके साथ, manager pandey जी के साथ किस रूप में रहा, कैसे आपसे परिचय है, किताबों के माध्यम से या फिर कभी किसी अवसर पर मुलाकात है। आज हम उन्हें याद कर रहे हैं तो किस रूप में याद करें manager pandey को, और आने वाले समय में जो एक वैक्यूम हुआ है उनके जाने के बाद, क्या वो भर पाएगा कि नहीं भर पाएगा, तो एक आपकी स्मृतियों में manager pandey, इस पर एक टिप्पणी आपकी मैं चाहूँगा।
जी आ, नमस्ते साथियों।
आ, हम सब जानते हैं कि गत दो चार दिन पहले manager pandey हम लोगों के बीच से विदा हुए। लगभग अस्सी के पार की उम्र पाई उन्होंने। और हिंदी आलोचना में जो आजकल जो कुछ लोग किंवदंती के रूप में थे, खास करके नामवर जी के जाने के बाद, तो उसमें मैनेजर जी का नाम बहुत शिद्दत से याद किया जाता है। मैनेजर जी एक बहुत साधारण घर परिवार से निकले थे, यहीं बिहार में बगल में गोपालगंज से, और साधारण पृष्ठभूमि से निकल के और एक संघर्ष के बल पे और अपने अध्ययन के बल पे, अपनी क्षमताओं के बल पे आगे बढ़े। उत्तर प्रदेश में कई जगहों पे उन्होंने पढ़ाया, फिर राजस्थान में पढ़ाया, फिर उसके बाद अंततः जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय पहुँचे, जहाँ पे भारतीय भाषा केंद्र के वो निदेशक भी रहे। केदार जी के साथ ही एक साथ ही केदार जी की और उनकी प्रोफेसर के रूप में नियुक्ति हुई थी। एक साथ दोनों लोगों ने ज्वाइन किया था। वो राजस्थान के किसी कॉलेज से आए थे और केदार जी यहाँ पडरौना से गए थे, तो दोनों लोग एक साथ प्रोफेसर हुए थे। बाद में केदार जी के रिटायर होने के बाद मैनेजर जी ही वहाँ पे भारतीय भाषा केंद्र के निदेशक बने थे। manager pandey केदार जी कवि थे, लेकिन manager pandey एक बड़े आलोचक रहे और उन्होंने आलोचना के क्षेत्र में बड़ा काम किया। उन्हें किस रूप में याद किया जाए? उन्हें कि आलोचना में एक जो एक आलोचना एक गंभीर कर्म है। एक तो ये बात कि आलोचना कोई ऐसा चीज़ नहीं है कि आ, कोई भी आ, किसी कृति को ही लेके। उनका ये कहना था कि दो दो चीज़ों पे बहुत फोकस किया उन्होंने। एक तो उन्होंने कहा कि उसकी भी एक सामाजिकता होती है कि वो समाज से कट के नहीं हो सकती कोई भी आलोचना। तो एक तो उन्होंने ये कहा कि आलोचना और जो समाज है वो एकदम जुड़ा हुआ होता है। अगर समाज जिस दिशा में चल रहा है और समाज को जिस दिशा में चलना चाहिए, आलोचना को भी, जैसे रचना को चाहिए चलना चाहिए वैसे आलोचना को भी। एक तो उन्होंने, दूसरा उन्होंने ये कहा कि इतिहास का बहुत गहरा रिश्ता है साहित्य और समाज से, उससे हम कट के, जैसे कि आप देखेंगे कि आ, किसी बहुत सारे लोग होते हैं कि किसी खास मुद्दे पे कहते हैं कि इस विषय में आप दूसरे विषय को क्यों लेके आ रहे हैं। उन्होंने इन सारे विषयों को जोड़ने का काम किया। तो ये दो बहुत महत्वपूर्ण काम था कि भाई अगर आप साहित्य पढ़ रहे हैं तो इतिहास से पृथक होकर बात मत करिए और समाज से पृथक होकर बात मत करिए, और कोई भी जो कर्म है वो इन दोनों के साथ ही उसको मिलान करके किया जाएगा। एक तो उनका ये था। दूसरा ये था कि जो मध्यकाल का पूरा साहित्य है उस पर बहुत महत्वपूर्ण काम है उनका, सूर को लेके, खास करके भक्ति काल को, और उसमें रीति काल को भी लेके, जिसको बहुत सारे लोगों ने निग्लेक्ट कर दिया था, उसको लेके उन्होंने पुनर्जीवित किया। फिर स्त्री जो विमर्श आप देखते हैं कि हंस में राजेंद्र यादव के जरिए जो इधर बीच आया है और प्रोमिनेंट हुआ है, उसकी शुरुआत एक तरह से manager pandey ने की है। दलित विमर्श जिसे आप आज देखते हैं उसके एक तरह से प्रणेता manager pandey रहे हैं। जो शब्द और कर्म उनकी एक किताब है, तो उसमें भी उन्होंने एक तरह से समझिए कि इस बात को रेखांकित किया है कि जो आलोचना है वो जो है वो सिर्फ मतलब शाब्दिक नहीं है, मतलब उसका जो है वो पूरा बृहद कैनवास होता है। तो इन सब सारी चीज़ों में अगर आप उनके पूरे योगदान को हम देखते हैं तो जो एक तरह से पाथ ब्रेकिंग चीज़ें हम लोगों के यहाँ आई, दलित साहित्य हो या स्त्री साहित्य हो या आलोचना को समाज से जोड़ने की बात हो या साहित्य को इतिहास से जोड़ने की बात हो, ये सब चीज़ें manager pandey की मुख्य रूप से कंसर्न रहे। और उन्होंने इस पे न सिर्फ किताबें लिखी, व्याख्यान दिए, हस्तक्षेप किए, अखबारों में लिखा, पत्रिकाओं में लिखा, तीस से अधिक चालीस पचास उनकी किताबें हैं, संपादन है। और पूरी अस्सी साल में जब वो गए हैं तो उसके लगभग साल भर पहले तक पूरे सक्रिय रहे हैं और लगातार हस्तक्षेप उनका रहा है। तो जाहिर सी बात है कि ऐसे व्यक्ति के जाने से एक वैक्यूम तो क्रिएट होता है, लेकिन ये भी बात है कि उन्होंने एक जो रास्ता दिखाया है वो आज की आलोचना के लिए, आज की साहित्य के लिए, वो एक पाथ ब्रेकिंग है और एक एक ऐसा उन्होंने रास्ता दिखाया है जिस पे चल के आगे चल के आलोचना को, साहित्य को काफ़ी हद तक सहायता मिलेगी और उसका विकास होगा, मुझे ऐसा लगता है। तो मैनेजर जी को हम सब लोग इसी रूप में याद करते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। और साथियों, मैं जैसे कि रामजी भाई ने बताया या और लोगों ने बताया कि manager pandey अपने जीवन के अंतिम समय तक सक्रिय रहे और लगातार वो लाइब्रेरी जाते रहे, पढ़ते रहे, पूरी दुनिया को पढ़ा उन्होंने, साहित्य, समाज, संस्कृति, इतिहास और सबको एक मिला जुला स्वरूप उन्होंने सामने रखा। और जाहिर सी बात है कि ऐसे व्यक्तित्व के जाने से के बाद जो एक वैक्यूम होता है तो उसको भर पाना मुश्किल होता है। निकट भविष्य में कितना भर पाएगा कहना मुश्किल है। और फिलहाल संकल्प परिवार की ओर से हम उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।